गुरुत्वा कर्शन का सिधान्त सर आईजाक न्यूटन ने दिया था। न्यूटन के बारे में कहा जाता हैं कि वो एक बार किसी एपल के व्रक्स के निच्चे बैठे थे। तो निच्चे क्यों आती हैं। फिर उन्होंने अपना एक नया सिधान्त दिया। जिसको आज हम गुरुत्वा कर्शन का सार्वत्रिक नियम। यनि की दो यूनिवर्सल लौ ऑप ग्रैविटेशन के नाम से जानते हैं। ये सिधान्त इन सभी घटना को सही तरीके से इस पास स्थिक्रत करता है। दोस्तों आज जो आप टीवी देख रहे हैं अगर ये नियम नहीं होता तो आप नहीं देख पाते हैं। ऐसे ही कई रोजचक चीज़ें इस सिधान्त के आने से संभव हुई हैं। तो हम उनके सिधान्त को समझते हैं। तो दोस्तों गुरुत्वा कर् इस ब्रह्मान में सित कोई भी दो दर्यमान हमेशा एक दूसरे को एक बल के द्वारा आकर्शित करते हैं। इस बल का परिमान उन दोनों दर्यमानों के गुणनपल के समानुपाती होता हैं। और उनके बीच की दूरी के वरक के विदकर्मानुपाती होता है। तैसे अगर हम M1 और M2 द्रेमान के दो गोले ने और उनको आर दूरी पर रखा जाएं तो उनके मद्य लगने वाला आकरशन बल का परिमान कैपिटल जी इन्टू M1 इन्टू M2 अपोन आर इसकोई के बराबर होगा और उन दोनों गोलों पर बल की दिशा एकदम विप्रित होती है दोस्तों जब आप किसी वस्तु को उपर की तरफ हैकते हैं तो वो निचे क्यों आती है क्योंकि वस्तु और प्रत्वी के मद्य आकर तो वस्तु निचे की जरव आती है अब आपका सवाल होगा कि प्रत्वी उपर क्यों नहीं जाती क्योंकि प्रत्वी का द्रियुमान बहुत ज्यादा मत्र है उस वस्तु के मुकाबले तो हमको प्रत्वी की गति दिखाई नहीं देती है तो दोस्तों अब हम यह निकालना कि कोई वस्तु प्रत्वी की सथवपर कितने त्वहरान से गिरती है इसके लिए हम क्या करते हैं माना की एक स्मॉल एम द्रियुमान की वस्तु प्रत्वी तल से ह उनी ए तो प्रत्वी और वस्तु के मत्वें कतना लगेगा capital D into capital M into small m upon R plus S का स्कोई यहाँ पर capital D एक constant है एक अच्चर है जिसका मान 6.67 into 10 to the power minus 11 होता है capital M प्रत्वी का द्रिमाने capital R प्रत्वी की त्रिजिया है अब अगर वस्तु की उंचाई कुछ km है तो हम R plus H को R के बराबर मान सकते हैं क्योंकि R का मान 6300 km होता है तो F का मान हो जाएगा capital D into capital M into small m upon R square अब वस्तु का त्वरन क्या होगा उस पर लगने वाल बल अपन उसका द्रिमान तो यहां से हमें उसका त्वरन मिल जाएगा जिसको हम small d से denote करते हैं और small d का मान हो जाएगा capital D into capital M upon R square और इसकी value लगब 9.8 meter per second square आती हैं कई बार प्रस्णों में हम जी को 10 के बराबर भी लेते हैं दोस्तों चंद्रमा हमारी प्रत्वी के चारों और सक्कर क्यों लगाता है क्योंकि चंद्रमा और प्रत्वी के मत्य आकर्शन बल लगता है और ये आकर्शन बल चंद्रमा को अभी केंद्रिय बल प्रधान करता है और इसी कारण चंद्रमा प्रत्वी के चारों और सक्कर लगाता है इसी कारण जितने भी ग्रह हैं वो सूरिय के चारों और सक्कर लगाते हैं यहाँ पर जो अभी केंद्रिय बल होता हैं वो सूरिय और ग्रफों के मत्य गुरुत्वा कर्षन बल के कारण मिलता है दोस्तों अब हम ग्रैविटेशन के अधिन होने वाले गत्यों को Newton के समीकरणों के माधिम से समझना चाते हैं अगर वस्तु की ओंचाई प्रत्वी तल से कुछ किलोमेटर हैं तो हम गुरुत्वी त्वरण को नियत मान सकते हैं और इस कारण Newton के समीकरण नियमन प्रकार होंगे V equal to U plus G T S equal to U T plus half G T square और V square equal to U square plus 2 G S दोस्तों Newton के समीकरण लगाते समय हमें नियमन बातों का अब से ध्यान लगना चाहिए जिन रार्षियों की दिशा उपर की तरफ हैं उनको हम धनात्मक लेंगे और जिनकी दिशा निच्चे की तरफ हैं उनको हम रिनात्मक लेंगे और चूंकि G की दिशा हमेशा निच्चे की तरफ होती है इसलिए हम G को हमेशा नेगेटिव लेंगे दूसरा time की value हमेशा positive यनि की धनात्मक होनी चाहिए दोस्तों एक उदारन के माधियम से इसको थोड़ा और समझते हैं माना की कोई वस्तू उपर की तरफ हैंकी जा रही है तो उसका प्रारंविक वेग positive होगा यनि की धनात्मक होगा उसका तुवरण रिनात्मक होगा और अन्तिम वेग और उच्चाई प्रस्न की अनुसार लेंगे इस प्रस्तित्व में उच्चाई की value भी हमेशा positive ही होगी और उच्चाई की एक value के लिए time की दो value होगी दोस्तों अब हम एक ऐसे वस्तू की गति का graph बनाते हैं जिसको कुछ उच्चाई से छोड़ा जाता है दोस्तों चूकि हम वैसा ही जानते हैं कि निच्चे की दिशा को हम रिनात्मक लेते हैं तो तीनो graph जो की तुवरण समय graph वेग समय graph और विस्तापन समय graph चतूर्थ चतूर्थांस में बनेंगे यनि कि फौर्थ क्वाडरेंट पे बनेंगे तो पहला graph तुवरण समय graph कुछ इस प्रकार से आएगा एक समय अक्स के साथ समानतर सरल रहका क्योंकि तुवरण कमान नियत है और इसी प्रकार वेग समय graph पी एक सरल रहका आएगी जिसकी ढाल माइनेस 9.8 मीटर पर सेकेंड इसको होगी और यह रहका मूल बिंदू से स्टार्ट होगी तीसरा graph विस्तापन और समय के साथ तुवकि हम जहां से वस्तु को छोड़ रहे हैं उसको मूल बिंदू मान रहे हैं तो प्रारंबिक टाइम में वस्तु का विस्तापन जीरो होगा और वस्तु जैसे जैसे निच्चे की तरह आएगी उसका विस्तापन देनात में खोता जाएगा और यहाँ पर उसका तुवरण नियत हैं तो इसका graph निच्चे की दिसा में खुला हुआ एक परवले मिलेगा दोस्तों अब हम द्रवियमान और भार में अंतर समझते हैं द्रवियमान मतलब मास को हम किसी वस्तु के घनत्व और आयतन से संभदित करते हैं जबकि किसी वस्तु का पार उस पर प्रत्री के कारण लगने वाला गुरुत्वा कर्षन बल होता है दोस्तों मास को हम कमानीदार तुला से मापते हैं जबकि भार यनि की वेट को हम स्प्रिंग तुला से मापते हैं दोस्तों किसी वस्तु का द्रेवमान निच्चित होता है जबकि भाग अलग-अलग जगव पर अलग-अलग हो सकता है जैसे प्रत्वी पर किसी वस्तु का भार अलग होगा और संद्रमा पर अलग हाँ तो दोस्तों हमने गुरुत्वा कर्शन के स्टैप्टल को पढ़ लिया है अब एक क्यूसन करते हैं अगर किसी वस्तु को उपर की तरब 40 मीटर पर 30 सेकेंड के वेग से फैका जाता है तो किस समय वस्तु का वेग माइनस 30 मीटर पर सेकेंड होगा इसको करने के लिए हम न्यूटन का पहला समीकन लगाएंगे वी एक्वल टू यू प्लस जी टी यहाँ पर वी यू और दी के मान रखतेंगे और टी की वेगली सांस सेकेंड मिल जाएगे सेकेंड किसन अगर वस्तु का दुर्वयमान M किलोग्राम है तो प्रत्री और तंद्रमा पर भार बताओ जबकि आपको ये देर रखा है कि संद्रमा पर संद्रमा के कारण उत्पन गुरुत्वय त्वरण का मान प्रत्री के मुकाबले एक बड़ा च्छ गुना होता है दोस्तों चुकि हमी जानते हैं कि किसी वस्तु का भार गुरुत्वित वरण इंटु दुर्यमान होता हैं तो प्रत्री पर उसका भार हो जाएगा M इंटु G और संद्रमा पर हो जाएगा M इंटु G बाई 6 दोस्तों अब मैं आपको कुछ क्योशन दे रहा हूँ जिनको हल करने का प्रयास करों इन सभी क्योशनों के हल वरणन में दे रखे हैं अंत में दोस्तों मैं आप सभी को धन्यवाद कहना चाहता हूँ क्योंकि आपके ही प्रेम के कारण क्योंकि आपके आपके ही वर्णन में आपके ही बाएगा